आज जब हमारे पास ढहर सारे अफसर मौजूद है, हमारे पास दरसल इतने सारे विकल्प हैं कि वो हमें लगबग पेरलाईז कर देता है, क्योंकि हमारे पास समय कम है. हम कैसे चुने? हम कैसे चुने की, हम क्या करना चाहते हैं? चुनाव करने को लेकर, शायद आप प्रोफेशनल और दूसरी तरह के चुनावों के बात कर रहे हैं, है न? क्या आपका यही मतलब है? देखे, इसे देखने के अलग-अलग तरीके हैं आज दुर्भाग्य से, मैं उन्होंने मुझसे पूछा अभी तक आप जितने भी युनिवर्सिटीज में गए हैं, क्या आपको वैसे सवाल मिले जो आप चाहते थे? मैं किसी खास तरह के सवाल नहीं चाहता था, लेकिन मैं हर तरह के सवाल चाहता था लेकिन मैंने देखा, कि बहुत कम सवाल पूछे गए जिनका संबंद दुनिया से, मानवता से, इस धर्ती पर मौजूद जीवन से, देश से हो इस तरह के सवाल बहुत कम आए, बहुत छोटा प्रतिशत बाकी सब व्यक्तिगर्ट चीजों के बारे में थे मैं ये नहीं कह रहा कि ये महत्वपूर नहीं है लेकिन मैं हरान हूँ कि नव्युवक्त देश और दुनिया की ज्यादा बड़ी स्थितियों के बारे में नहीं सोच रहे है ये कहने के बाद, देखिए, अपने जीवन को जीने के दो तरीके हैं या तो मैं वो करना चाहता हूँ, जो मैं करना चाहता हूँ मगर आपको समझना होगा कि जो आप करना चाहते हैं, वो सिर्फ एक विचार है जो आपने पैदा किया और वो आपका भी नहीं है, उसे आपने अपने आस-पास से उठाया है हाँ, कुछ रुजान हो सकते हैं. तो जो लोग मुझसे पूछते हैं, किसी न्यूस चैनल ने मुझसे पूछा, सद्गुरू, क्या आप इस बार चुनाव में खड़े हो रहे हैं? 2019, क्या आप चुनाव में खड़े हो रहे हैं? मैंने का, मेरा ऐसा कोई रादा नहीं है. ठीक है, क्या आप अगले चुनाव में खड़े हो रहे हैं? मैंने का, नहीं. लेकिन क्यों? मैंने का, वो मेरी योगिता नहीं है. मुझे नहीं लगता कि मैं एक अच्छा राजनेता बन सकता हूँ. अगर मुझे लगता, तो मैं शायद उसके बारे में सोचता. तो एक चीज है रुजहान. क्या आपका किसी खास कारे के प्रती रुजहान है? क्या इसलिए आप उस दिशा में सोच रहे हैं? या आज धेर सारे लोग क्या करना है, इसका फैसला इस आधार पर करते हैं कि उन्हें उससे क्या मिलेगा? क्या मुझे इस तरह की जीवन शैली मिलेगी? क्या मुझे इस तरह की तंख्वा मिलेगी? क्या मैं इस तरह का पैसा और जीवन शैली कमा पाऊंगा? वो इसी के बारे में सोचते हैं. ये गलत तरीका है क्योंकि आपके पास सब कुछ होगा और अंत में आपके पास जीवन में कुछ भी नहीं होगा महत्वपून चीज ये है कि देखें अगर आप खुद को सबसे पहले आपको ये करना चाहिए आपको अपने जीवन में काम नहीं करने चाहिए अपनी बेचैनियों, अपनी निराशाओं, अपनी चिंताओं के आधार पर जब ये प्रशन आपके जीवन में एक गंभीर प्रशन बन जाता है तो आपको छुट्टी लेनी चाहिए कम से कम तीन से दस दिनों की, जो इस पर निर्भर करता है कि आप कौन है कुछ लोगों को शायद तीन दिन लगें, किसी को शायद ज्यादा समय लगे मान लेते हैं अधिक्तम तीन से दस दिन की रेंज में और अपने साथियों से प्रभावित ना हो फोन को स्विच आफ कर दें, अपने प्रफेसरों से प्रभावित ना हो अपने माबाप से या सामाजिक दबाव से प्रभावित ना हो थोड़ा समय खुद के साथ बिताएं और देखें मैं आपसे एक सरल से सवाल पूछ रहा हूँ अगर वो आपके लिए कीमती है, तो आप इस कीमती जीवन को किस चीज में लगाने जा रहे हैं आपको इस चीज के चिंता होनी चाहिए, है ना आपको कोई चीज इसले नहीं करनी चाहिए क्योंकि वो कर रहा है ये चीजों को तै करने का तरीका नहीं है आप अपना जीवन लगा रहे हैं अगर ये जीवन कीमती है तो आपको ये देखना चाहिए कि कौन सी चीज वाकई आपके लिए माइने रखती है और आपको वही करना चाहिए कोई फर्क नहीं पढ़ता कि वह फायदेमंद है फायदेमंद नहीं है अगर आपका दिल किसी चीज में नहीं है तो आप अपना सर्वशेष्ट नहीं करेंगे है अगर आप अपना सर्वशेष्ट नहीं करते तो आपके साथ शांदार चीज़ें कैसी होंगी देखें चाहे व आप उसके प्रती पूरी तरह से समर्पित नहीं हैं, जो आप कर रही हैं, तो आप कभी अपने जीवन में कोई महत्वपून काम नहीं कर पाएंगे। और कुछ नहीं जानता, उनका पूरा समर्पन है, बस गेंद को मारना, गेंद को मारना, गेंद को मारना और वो उसे ऐसे मारते हैं, जैसे कोई नहीं मार सकता, अब वो एक भारत रतना है, हाया ना? ये बस समर्पन है, आप उनसे अकेले में बात करके देखिए, आप गेंद के बारे में बात कीजिए, वो उसके प्रती इतने समर्पित हैं, ठीक है? वो उनका धर्म है, वो उनकी पवित्री चीज है, वो उनके लिए सब कुछ है, उस गेंद को मारना, अपना सारा जीवन, वो एक मामुली से काम में लगा देते हैं, गेंद को मारने में, क्या ये एक बड़ी चीज है? लेकिन गेंद को मारना, जबरदस समर्पन के कारण, द प्रती समर्पित हो सकते हैं, आप यूँ सोचें, अगर आज मैं अपना जीवन लगाता हूँ, तो अगले 25 साल, क्या मैं उसके प्रती समर्पित रह सकता हूँ, जो मैं अभी कर रहा हूँ, क्या ये मेरे लिए महतोपूर्ण होगा, क्या मैं संतुष्ट महसूस करूँगा, अ लेकिन आपको अपने काम पर शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए, है की नहीं? हेलो? इतना आपके पास होना चाहिए अपने जीवन में आपके पास इतना गर्व और आजादी होनी ही चाहिए इससे फर्ट नहीं पड़ता कि पूरी दुनिया कहती है कि आप गलत हैं लेकिन आप उसके लिए शर्मिंदा नहीं हैं जो आपने किया है इतना आपको अपने जीवन में जरूर करना चाहिए अगर ये एक चीज आप छोड़ देते हैं तो आप एक बहुत मामूली जीवन जिएंगे आपके पास भले ही सब कुछ हो लेकिन आपके पास कुछ भी नहीं होगा झाल